हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha channel पर आपका स्वागत करती हूँ। सभी लोगों को नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आने वाला साल आपके लिए सब कुछ अच्छा करे, भगवान आपके साथ रहे और आप जिस भी फील्ड में आगे बढ़ रहे हैं वो मंजिल आपको ज़रूर मिले। जो भी इस पुराने साल में आपके साथ घटित हुआ है उन सभी पुरानी यादों को मिटा दीजिए और नए सिरे से नई शुरुआत कीजिए। जो मध्य प्रदेश करंट अफेयर का जनवरी से दिसंबर का भाग था उसमें हम दो भाग कर चुके थे और लगभग 67 68 क्वेश्चन कर चुके थे। ये हमारा तीसरा भाग है, इसमें हम पूरे साल का सारांश कवर कर रहे हैं। 2000 वन लाइनर ये करंट है। स्ट्रेटेजी बना के तैयारी कीजिए, ज़रूर आपका सिलेक्शन होगा। और इसके अलावा mp psc की प्री सीरीज़ चल रही है, उसके लिए मैंने एन सीरीज़ स्टार्ट की है और इसके भी मैं तीन वीडियो बना चुकी हूँ। अगर आप शुरू से नहीं देखेंगे तो एकदम से आप पे बर्डन पड़ेगा, तो उसको ज़रूर देखिएगा प्लेलिस्ट में जाके। ये mp psc pre के नोट्स हैं, यूनिट वाइज नोट्स बनाए गए हैं। अगर आप ये नोट्स लेना चाहते हैं तो मुझे whatsup करके ये नोट्स की बुकिंग करा सकते हैं। भारत में कहीं भी रहते हो आपको ये यूनिट टेन पूरी यूनिट वाइज मिल जाएंगी, साथ में आपको एक प्रैक्टिस सेट भी मिलेगा। इस प्रकार के नोट्स आपको मिलेंगे। देखिए इस प्रकार से उसमें कवर किया गया है। यूनिट सेवन, यूनिट नाइन पूरी तरह हैंड रिटन है। इसके अलावा कुछ कुछ फाइल में कहीं कहीं पर हैंड रिटन यूज़ हाथों से लिखा गया है। आज का सड़सठवां क्वेश्चन है, आठवीं राष्ट्रीय कैनो स्लालम चैंपियनशिप कहाँ पर हुई? तो सबसे पहले ये ध्यान रखिएगा, ये जो राष्ट्रीय कैनो स्लालम चैंपियनशिप हुई है वो आठवें नंबर की है और ये कहाँ पे हुई है? ये खरगोन जिले के महेश्वर में हुई है। कहाँ पे हुई है आठवीं राष्ट्रीय कैनो स्लालम चैंपियनशिप? तो ये खरगोन जिले के महेश्वर में हुई है। कब से कब तक हुई? तो ये पाँच से सात जनवरी के बीच हुई। और ये जो चैंपियनशिप हुई है इसमें मध्य प्रदेश वाटर स्पोर्ट्स के कितने खिलाड़ियों ने स्वर्ण जीता और कितने खिलाड़ियों ने रजत जीता? तो ये जो आठवीं राष्ट्रीय कैनो स्लालम चैंपियनशिप हुई है इसमें टोटल मध्य प्रदेश के खिलाड़ियों ने पाँच पदक जीते हैं। कितने जीते हैं? पाँच, जिसमें से तीन गोल्ड जीते हैं और दो सिल्वर जीते हैं। इस प्रकार से टोटल पाँच पदक जीते हैं। अगला क्वेश्चन है, विभागीय योजनाओं और संदेशों के प्रचार प्रसार में व्यवहार परिवर्तन हेतु हाल ही में महिला बाल विकास विभाग ने कौन सा ऐप तैयार किया है? योजनाओं और संदेशों के प्रचार प्रसार के लिए कौन सा ऐप तैयार किया है? Android app Anganwadi hot radio. ये महिला बाल विकास ऐप महिला बाल विकास विभाग द्वारा ये ऐप तैयार किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? विभागीय योजनाओं और संदेशों का प्रचार प्रसार में व्यवहार परिवर्तन हेतु। ऐप का नाम याद रखिएगा, Android dot app Anganwadi dot radio.
अगला क्वेश्चन है, प्रदेश की सभी पोषण वाटिका को अब क्या कहा जाएगा? तो प्रदेश की जितनी भी पोषण वाटिका हैं उनको अब माँ बगिया कहा जाएगा। प्रदेश की सभी पोषण वाटिका को क्या कहा जाएगा? प्रदेश की पो, सभी पोषण जो वाटिका हैं उनको माँ बगिया कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? माँ बगिया। अगला क्वेश्चन है, सीएम हेल्पलाइन एक सौ इक्यासी के अंतर्गत मोबाइल के माध्यम से स्थायी निवासी एवं जाति प्रमाण पत्र एक ही दिन में दिए जाने वाली, दिए जाने की सुविधा प्रदान करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? सीएम हेल्पलाइन एक सौ इक्यासी के अंतर्गत बना है। इसमें मोबाइल के माध्यम से ही इस आप एक सौ इक्यासी पर डायल करते हो और मोबाइल के माध्यम से ही आपको स्थायी निवासी और जाति प्रमाण पत्र एक ही दिन में बन जाएगा। पूरे भारत में ऐसा करने वाला कौन सा पहला राज्य है? वो है मध्य प्रदेश। 2022 के खेलो इंडिया गेम्स कहाँ होंगे? हाल ही में इसको स्वीकृति मिल गई है और भोपाल में होंगे। 2022 का खेलो इंडिया गेम्स कहाँ पर होगा? भोपाल में होगा। मध्य प्रदेश में हॉकी एकेडमी कहाँ बनेगी? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। यूनिट एट का भी क्वेश्चन आ जाए, मतलब खेलकूद से संबंधित भी है और करंट से भी संबंधित है कि मध्य प्रदेश में हॉकी एकेडमी कहाँ बनेगी। बहुत सारे लोगों के जहन में ग्वालियर रहता है तो लेकिन ग्वालियर में महिला हॉकी एकेडमी बनेगी। पुरुष हॉकी एकेडमी या मध्य प्रदेश में केवल हॉकी एकेडमी आ जाए तो आपको आंसर भोपाल टिक करना है। वहीं अगर आपसे पूछें कि महिला हॉकी एकेडमी पहले कहाँ, पहले भी ये ग्वालियर में थी लेकिन कुछ कारणों से ये बंद हो गई थी, अब इसको पुनः चालू किया जाएगा। तो महिला हॉकी अकादमी कहाँ पुनः स्थापित की जाएगी? ग्वालियर में पुनः स्थापित की जाएगी। अगला क्वेश्चन है, मार्शल आर्ट एकेडमी कहाँ बनेगी? मार्शल आर्ट एकेडमी बनेगी टीटी नगर भोपाल में। मार्शल आर्ट एकेडमी कहाँ बनाई जाएगी? टीटी नगर भोपाल में मार्शल आर्ट एकेडमी बनाई जाएगी। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रख लीजिएगा। मार्शल आर्ट एकेडमी कहाँ बनाई जाएगी? टीटी नगर भोपाल में। अंतर्राष्ट्रीय खेल परिसर कहाँ बनेगा? अंतर्राष्ट्रीय खेल परिसर ग्वालियर में बनेगा। अंतर्राष्ट्रीय खेल परिसर कहाँ बनेगा? अंतर्राष्ट्रीय खेल परिसर ग्वालियर में बनेगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय खेल परिसर कहाँ बनेगा? ग्वालियर में। अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट्स साइंस सेंटर कहाँ बनेगा? अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट्स साइंस सेंटर बनेगा भोपाल में। मार्शल आर्ट एकेडमी कहाँ बनेगी? Martial art academy TT Nagar Bhopal में बनेगी। अंतर्राष्ट्रीय खेल परिसर कहाँ बनेगा? अंतर्राष्ट्रीय खेल परिसर ग्वालियर में बनेगा। अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट्स साइंस सेंटर कहाँ बनेगा? अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट्स साइंस सेंटर बनेगा भोपाल में। स्पोर्ट्स साइंस सेंटर कहाँ बनेगा? भोपाल में। खेल परिसर कहाँ बनेगा? ग्वालियर में। मार्शल आर्ट एकेडमी कहाँ बनाई जाएगी? टीटी नगर। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इनमें से एक प्रश्न बनेगा ही बनेगा। अगला क्वेश्चन है, मल्टीपर्पज़ स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का निर्माण कहाँ किया जा रहा है?
मल्टीपर्पज स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स। तो मल्टीपर्पज स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? इंदौर के बीजलपुर में। मल्टीपर्पज स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? बीजलपुर, इंदौर में। फ्रेंड्स, मैंने एक चैनल पे एक और सीरीज स्टार्ट की है कि ज़िले वाइज मध्य प्रदेश के बारे में पढ़ना। ज़िले वाइज मध्य प्रदेश में मैं चित्रात्मक प्रस्तुति के साथ आपको पूरे ज़िले कवर करवा रही हूँ। लगभग छः से सात ज़िले में अभी करवा चुकी हूँ, उसको आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा, उससे आपके पूरे ज़िले कवर होते जाएंगे। इंदौर रतलाम के बाद स्मार्ट मीटर लगाने वाला तीसरा शहर कौन सा बन गया है? तो पहले स्मार्ट मीटर लगाया था इंदौर में, देन लगाया था रतलाम में, अब तीसरे नंबर पे कौन बन गया है जहाँ पे स्मार्ट मीटर लगाया है? तो वो उज्जैन बन गया है। कौन सा बन गया है? उज्जैन। अटल भूजल योजना के प्रथम चरण में मध्य प्रदेश के किन छह जिलों को चुना गया है? अटल भूजल योजना के चुना गया है इसमें छतरपुर, सागर, टीकमगढ़, दमोह, पन्ना और निवाड़ी। अटल भूजल योजना के तहत छह जिलों को चुना है। वो छह जिले कौन से हैं? छतरपुर, सागर, टीकमगढ़, दमोह, पन्ना, निवाड़ी। आपसे ये भी पूछ सकते हैं, छह दे देंगे, इनमें से कौन से नहीं है, तो आपको याद रखना है कौन से हैं, छतरपुर, सागर, टीकमगढ़, दमोह, पन्ना और निवाड़ी। ये जो योजना है अटल भूजल योजना, इस योजना को कितने वर्ष तक पूरा करना है, किस कितने वर्ष तक पूरे करने का लक्ष्य रखा है? तो अटल भूजल योजना को 2025 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा है। अटल भूजल योजना को कितने वर्ष तक कंप्लीट करने का लक्ष्य रखा है? 2025 तक। अटल भूजल योजना की लागत कितनी है? अटल भूजल योजना की लागत है 315 करोड़। अठारह अटल भूजल योजना की लागत कितनी है? तो अटल भूजल योजना की लागत है 315 करोड़। ये जो अटल भूजल योजना है जो 2025 तक पूरा करनी है, जिसमें छः जिलों का चयन करना है, इस योजना को राशि कहाँ से प्राप्त होगी? तो इस योजना को राशि प्राप्त होगी शत प्रतिशत राशि विश्व बैंक और भारत सरकार से प्राप्त होगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि जो विश्व बैंक है उसकी स्थापना कब हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ है। ये दोनों के आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि विश्व बैंक की स्थापना कब हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ है। तो जो अटल भूजल योजना है उसको कहाँ से राशि प्राप्त होगी कि शत प्रतिशत राशि विश्व बैंक और भारत सरकार से प्राप्त होगी। अगला है मध्य प्रदेश धार्मिक स्वतंत्रता अध्यादेश 2020 का गजट नोटिफिकेशन कब जारी हुआ था? 9 जनवरी को जारी हुआ था। अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने महिला अपराध उन्मूलन में समाज की सक्रिय भागीदारी के लिए सुनिश्चित करने के लिए कौन सा अभियान शुभारंभ किया? तो शिवराज जी ने महिला अपराध उन्मूलन मतलब महिला अपराध को हटाना है, उसको दूर करने के लिए और समाज में सक्रिय भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए कौन सा अभियान शुभारंभ किया है? महिला जागरूकता अभियान का शुभारंभ किया है। कौन सा? महिला जागरूकता अभियान का।
जो ये महिला जागरूकता अभियान है इसका शुभंकर क्या है? इसका शुभंकर है गुड्डी। महिला जागरूकता अभियान का शुभंकर क्या है? गुड्डी है। उमंग किशोर हेल्पलाइन में राज्य स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले पांच जिले कौन से हैं? उमंग किशोर हेल्पलाइन में, तो उमंग किशोर हेल्पलाइन में राज्य स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले जिले हैं ग्वालियर, होशंगाबाद, रतलाम, छतरपुर और सिवनी। उमंग किशोर हेल्पलाइन है उसमें राज्य मतलब इसका सॉल्यूशन देने के लिए हेल्पलाइन के थ्रू ये इन जिलों को उत्कृष्टता में उत्कृष्ट रखा गया है। और ये जिले कौन से हैं? ग्वालियर, होशंगाबाद, रतलाम, छतरपुर और सिवनी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कवि प्रदीप सम्मान हाल ही में किसको दिया गया? तो राष्ट्रीय प्रदीप सम्मान हाल ही में 2019 का दिया गया है डॉक्टर कुमार बेचैन को, ये गाजियाबाद के हैं। और 2020 का दिया गया है डॉक्टर अंबर फर्रुखाबाद को। और ये जो सम्मान है वो मंचीय कविता के क्षेत्र में दिया जाता है, जो मंच में आके कविता बोलते हैं। और ये जो सम्मान है ये 2012 से दिया जा रहा है। कवि प्रदीप के नाम से यह सम्मान दिया जाता है। और अगर पूछें आपसे कि कवि प्रदीप कहाँ के हैं, तो कवि प्रदीप हैं बड़नगर के। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश पर्यटन और किस राज्य के पर्यटन के बीच एमओयू साइन हुआ है? तो केरल पर्यटन और मध्य प्रदेश के पर्यटन के बीच समझौता हुआ है और ये मध्य प्रदेश के पर्यटन मंत्री उषा ठाकुर ने इस पे एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। तो मध्य प्रदेश पर्यटन का हाल ही में किसके साथ एमओयू हुआ है? केरल के पर्यटन के साथ। अगला है, केरल के साथ टूरिज्म एमओयू साइन करने वाला देश का दूसरा राज्य कौन सा है? आ, तो वो है मध्य प्रदेश। ये देश का पहला जो था केरल के साथ टूरिज्म एमओयू साइन करने वाला मध्य प्रदेश जो है वो दूसरा राज्य है। दूसरे नंबर पे केरल के साथ उन्होंने टूरिज्म एमओयू साइन किया है। अगला है, कैनो मैराथन चैंपियनशिप में वाटर स्पोर्ट्स एकेडमी के कितने खिलाड़ियों ने पदक जीता? तो 11 पदक जीते हैं, जिसमें से 6 स्वर्ण हैं, 3 रजत हैं और 2 कांस्य हैं। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने सौर ऊर्जा से रसोई गैस बनाने का संग प्रकल्प का लोकार्पण कहाँ किया? तो केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने सौर ऊर्जा से रसोई गैस बनाने का प्रकल्प का लोकार्पण बैतूल जिले के गांव बाचा में किया। कहाँ किया? बैतूल के गांव बाचा में। बैतूल के गांव बाचा में सौर ऊर्जा से रसोई गैस बनाई जाएगी। ये इसकी आ, का लोकार्पण किसने किया? धर्मेंद्र प्रधान ने किया। और धर्मेंद्र प्रधान कौन हैं? हमारे भारत के केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, आईएसएसएफ वर्ल्ड कप में भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी की तरफ से कौन करेगा? तो जो आईएसएसएफ वर्ल्ड कप है उसमें भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व करेगी मनीषा कीर और नीरू ढांडा। ये मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग अकेडमी की खिलाड़ी हैं। कौन कौन? मनीषा कीर और नीरू ढांडा। ये आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि मनीषा कीर कौन से खेल से संबंध रखती हैं या नीरू ढांडा कौन से खेल से संबंध रखती हैं, तो ये शूटर हैं।
संत रविदास हस्तशिल्प विकास निगम भारत में कहाँ पर अपनी मृगनयनी खोलेगा? तो संत रविदास हस्तशिल्प विकास निगम कहाँ खोलेगा? महाराष्ट्र के नागपुर और उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में। कहाँ खोलेगा? महाराष्ट्र के नागपुर और उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में अपनी मृगनयनी खोलेगा। कौन? संत रविदास हस्तशिल्प विकास निगम। कहाँ पे? नागपुर में और इलाहाबाद में। अगला क्वेश्चन है, रोजगार उत्सव का शुभारंभ शिवराज जी ने 20 जनवरी को कहाँ से किया? भोपाल के मिंटो हॉल से। पंख अभियान का शुभारंभ कब किया गया? पंख अभियान का शुभारंभ 24 जनवरी को बेटी दिवस जो होता है उस पर उपलक्ष्य में किया गया मुख्यमंत्री द्वारा, याद रखिएगा 24 जनवरी 2021। और पंख, अब आपसे पूछे कि जो पंख अभियान है किस योजना के तहत आरंभ किया गया? तो जो पंख अभियान है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत आरंभ किया गया है। किसके तहत? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। पंख का फुल फॉर्म क्या है? तो पंख का फुल फॉर्म है पी से आ जाएगा, जैसे ये पंख है, एक सेकेंड, पंख है ये पी ए एन के एच, तो पी से जाएगा प्रोटेक्शन, ए से हो जाएगा अवेयरनेस, एन से हो जाएगा न्यूट्रिशन, के से हो जाएगा नॉलेज और हेल्थ से हो जाएगा, एच से हो जाएगा हेल्थ और हाइजीन। तो इसलिए ये पंख अभियान का शुभारंभ इन मुद्दों को लेके किया गया है। अगला क्वेश्चन है, 6 जनवरी को शिवराज सिंह चौहान ने आ, कार्गो हब का लोकार्पण कहाँ किया? तो 6 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय कार्गो हब का लोकार्पण इंदौर में किया गया है। इंदौर में नया पीपल, नया बना हुआ पीपल्याहाना फ्लाईओवर किस नाम से जाना जाएगा? तो इंदौर में बना हुआ पीपल्याहाना फ्लाईओवर अब अटल सेतु के नाम से जाना जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये कि इंदौर में जो पीपल्याहाना फ्लाईओवर है वो किस नाम से जाना जाएगा? अटल सेतु के नाम से जाना जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में परिवहन की सुविधा को सुलभ बनाने के लिए व्यस्ततम मार्गों पर केबल कार किस जिले ने चलाई? तो परिवहन सुविधा को सुलभ सुलभ बनाने के लिए व्यस्ततम मार्गों पर केबल कार चलाई है इंदौर में। कहाँ पे चलाई है? इंदौर में चलाई है। क्यों चलाई है? परिवहन सुविधा को सुलभ बनाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, देश का चौथा और प्रदेश का पहला डायनासोर जीवाश्म पार्क कहाँ बनाया जा रहा है? तो देश का चौथा और प्रदेश का पहला डायनासोर जीवाश्म पार्क मांडू में बनाया जा रहा है। कहाँ पे? तो ये देश का चौथा है और मध्य प्रदेश का पहला डायनासोर जीवाश्म पार्क कहाँ बन रहा है? मांडू में। अगला क्वेश्चन है, वन्य प्राणियों के आवागमन के लिए देश का पहला ब्रिज कहाँ बनाया गया? तो वन्य प्राणियों के आवागमन आवागमन के लिए देश का पहला ब्रिज बनाया गया है सिवनी के मोहगांव से खवासा तक। कहाँ से? सिवनी के मोहगांव से खवासा तक। और ये वन्य प्राणियों के आवागमन के लिए पहला ब्रिज बनाया गया है।
सो फ्रेंड्स ये थे हमारे, आज हमने 101 क्वेश्चन किए। अब हम नेक्स्ट वीडियो करेंगे जिसमें हम 102 से पढ़ेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और एमपीपीएससी के लिए प्री के लिए प्री सीरीज़ और मेंस के लिए एम सीरीज़ ज़रूर देखिएगा। Okay friends, thank you.